गुड मॉर्निंग स्टुडेंस, क्लास 3 साबजेक्ट स्पोकेन हिंदी 30 जुलाई 2020 आज पाजो टॉपिक है वो है पंची, तो चलिए पंची के बारे में जानते हैं पंची आस्मान में उड़ता है, पंची की शरीर पंक से धका होता है वो पंक फैला कर उड़ता है आसमान पर हमारे राष्ट्य पंची कौन है? हमारे राष्ट्य पंची है मौर पंची के दो पैर होते हैं और पैरों में नाखून होते हैं जिसके सहायाता से वो पेर के डाली या कुछ भी पकर कर बैठते हैं पंची बहुत से रंगों की होते हैं, मौर तो बहुत सुन्दर पंची है, बारिश के समय वो अपने पंक फैला कर नाचने लगते हैं, और उस समय मौर को बहुत खुबसूरत लगते हैं, और फिमेल जो मौर होते हैं, उसको मौर नहीं कहते हैं, ठीक है? तो ये था पंची के बारे में कुछ शब्थ आप अची तरह से सुनना और घर में जरूर अफ्रस करना थेंक यू